Hello Everyone, स्वागत है आप सबीका हमारी स्यूटिप चैनल पर दोस्तो आज के इस वीडियो में बात करेंगे कि टैक्स को कॉपी कैसे करना है दोस्तो हमारे मोगाल में बहुत सारे ऐसे टैक्स होते हैं जो की इमेज में होते हैं और उसे हम कॉपी करना चाहते हैं तो वो कॉपी नहीं होता है और दोस्तो बहुत सारे ऐप में कुछ ऐसे टैक्स होते हैं जिसे हम कॉपी करना चाहते हैं तो वो कॉपी नहीं हो पाता है और जिसके कारण हम दोस्तो हम कहीं पर उसे पेस्ट भी करना चाहते हैं तो पेस्ट नहीं कर पाते हैं जैसे कि चलिए हम दिखा देते हैं, यहाँ पर यह हमारा mail ID है, mail ID पर जैसे कि कोई भी text है, इसे हम यहाँ से simple copy करना होता है, किसी भी text को, तो simple इस पर हम जैसे ही इसे click करेंगे, तो यहाँ पर दोस्तो यह select हो गया, और यहाँ पर copy का option आगया, simple हम इसे यहाँ से copy कर लेते हैं, लेकिन दोस्तो कुछ ऐसे text होते हैं, जैसे कि एक text है हमारे mobile में, यह देख सकते हैं, यह image में, इसे select करने जाएंगे दोस्तो तो यह select ह हो गाई नहीं, हम चाहा करके भी इसे select नहीं कर पाएंगे, तो दोस्तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे और सिखाएंगे कि बिल्कुल ही easily आप कहीं भी किसी भी text को, आप easily copy कर पाएंगे, किसी भी image बला अगर text हो, या कहीं का भी text हो, किसी भी app का text हो, आप simple जो है उसे copy कर पाएंगे, तो दोस्तो वीडियो बहुत ही informative होने वाला है, वीडियो के शुरू से अंतक बने रिये, और दोस्तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है, तो चैनल को जरूर से subscribe कर ले, और साथ में bell icon को प्रेस कर ले, तो चलिए दोस्तो वीडियो को सुरू करते हैं, तो simple दोस्तो आपको text copy करने के लिए क्या करना होगा, simple आपको अपने play store पे चले जाना है, play store पे चले जाने के बाद उपर आपको search मारना है, copy text on screen, यह आपको search मारना है, यह जैसे ही search मारेंगे, तो आपके सा simple आपको यहां से download कर लेना है, तो यह application आपको अगर play store पे नहीं मिलता है, तो हम इस video के description में इस app का link डाल देंगे, जहां से जा करके easily इसे download कर पाएंगे, तो चलिए हम इसे use कैसे करना है, simple इसे open कर लेते है, open वाले option पे जैसे ही click करेंगे, तो यहां पे आपका camera खूल कर करके आजाएगा, अब simple यहां से जो है, आप अपने text का photo ले सकते हैं, अगर दोस्तो अगर आप photo नहीं है, अगर आपके mobile में कोई photo है, तो यहां पे right hand side में एक photo वाला option आजाएगा, उस पे आपको click करना है, आपका gallery या file manager आपका खूल करके आजाएगा, अब यहां पे द तो simple यहां से जो है, इसे select कर लेना है, जितना भी हमें copy करना है, इसे select करने के बाद, यहां पे नीचे जो है, okay का option है, इस पे आपको click करना है, okay वाले option पे जैसे ही click करेंगे, यह जो है, यहां पे अब कुछ इस तरह से interface आजाएगा, अब जैसे ही, अब दोस्तो इसे copy कैस करना है, तो simple आप जैसे copy करते हैं, वाइसे ही आपको select करना है, select जैसे ही करेंगे, तो यहां पे दोस्तो यह देख सकते हैं, बिल्कुल ही easily जो है, हमारा photo वाला जो था, अब यहां पे text में बदल गया है, और यहां पे copy का option आ गया है, cut का option आ गया है, simple यहां से आपको copy कर लेना है, अब इसे जैसे आप copy कर लेंगे, तो यहां पे देख सकते हैं, नीचे भी copy का option है, translate का option है, PDF का option है, आप simple जैसे ही PDF वाले option पे click करेंगे, तो यह जो है, PDF भी बन जाएगा, और आपके WhatsApp, यहां पे Gmail, आपको Telegram, सारा option आ जाएगा, आप वहां से PDF में भी इसे share कर स सकते हैं, तो यह जो है, दोस्तो यह copy हो चुका है, अब जैसे कि हमें कहीं पे इसे paste करना है, जैसे WhatsApp पे paste करना है, यहां पे जैसे हम click करेंगे, और simple paste का option आ गया, और इसे हम easily कहीं भी paste कर सकते हैं, तो इस तरह दोस्तो आपका कोई भी photo वाले text है, जिसे आप copy करना चाहते ह आप कोई भी text जो है, बिल्कुल easily copy कर पाएंगे, तो दोस्तो उमीद करते हैं, आपको समझ में आ गया होगा, कि image वाला text कैसे copy करना है, तो दोस्तो उमीद करते हैं, कि यह video आपको पसंद आया होगा, और आपके लिए helpful होगा, तो दोस्तो अगर video पसंद आया हो, और आपक के लिए helpful हो, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, ठीक है दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, new helpful वीडियो के साथ,